क्या देश के सविधान के साथ कॉंग्रेस ने कोई बड़ा खिलवाड किया है क्या 55 सालों में कॉंग्रेस ने किये 55 पाप और क्या कॉंग्रेस ने रची थी सनातर को मिटाने की साजिश नहरू से लेकर गांधी तक किस किस ने किये हैं महापाप इस देश में अब कौन करेगा कॉंग्रेस के पापों का प्रश्यात्ता इस पर क्या बोले हैं देश के सनातरी योद्धा नश्वनी उपाध्याय और वो भी धर्म ग्यान पर सुनिए उंका ये पूरा विडियो ड्राइबर को वेतन भत्ता मिलता है सुरक्षित गाड़ी चलाने के लिए टीचर को वेतन भत्ता मिलता है बच्चों को अच्छी तरीके पढ़ाने के लिए ड्राइबर को वेतन भत्ता मिलता है अच्छी तरीके इलाज करने के लिए वैसे सासक को सांसद विधायक मंत्री मुख्य मंत्री परधान मंत्री को वेतन भत्ता गाड़ी मिलता है भारत को सुरक्षित करने के लिए देश को सुरक्षित करने लिए भारत की समस्याओं को खत एक के बाद एक एक के बाद एक इतने घटिया कानून बनाए कि भारत की संस्कृती लगातार कमजोर होती चली गए पचपन साल में पचपन महापाप किया कांग्रेस ने भारत के संविधान जब बना था इसमें भगवान राम भगवान कृष्ण भगवान गौतंबुद्ध भगवान महाबीर छटपती सिवाजी महाराज हनमान जी भगवान नटराज सबकी फोटो थी उन सारे फोटो को निक लॉबीर भारत में राश्ट भासा संस्कृत होना चाहिए यह प्रस्ताव खुद डॉक्टर अंबेडकर ने पेस किया था उस प्रस्ताव का विरोत किया था नहूजी ने डॉक्टर अंबेडकर को स्तीफा देने क्लिए मजबूर किया नेहुजी ने स्यामभशाद मुकरज जंडा ये भगवाद ध्वज का बंड़ा था उसका विरोथ किया नहरूजी ने शरीयत एक्ट 1937 को कांटीनियू किया नहरूजी ने भारत का दो नाम रख दिया भारत और इंडिया ये काम किया था कांग्रेस ने नागरिकता के लिए घटिया कानून बनाया और सारे घुसप चीन को दे दिया ये भी काम नहरूजी नहीं किया था नेपाल भारत में मिलने वाला था लेकिन उसको नहीं मिलाया नहरूजी ने भारत के जो विदेशी कुरीतियां थी कूप रथाएं थी उनको कांटीनियू किया नहरूजी ने आडिकल 25 में प्रफोगेट शब्दों जो कांग्रेस ने बाबर उमाईं तुगलग गर्जनी गोरी के नाम पर सबक महले गलियां चल नहीं है उसको कांटीनियू किया कांग्रेस ने गुलामी के निसान को कांटीनियू किया कांग्रेस ने गुलामी की कूरितियों और गुलामी की कूप रथाओं को कांटीनियू किया गुलामी की सिख्षा बेवस्था यानी मदर्सा और मिसंडी सी स्कूलों को आगे प्रमोट किया कांग्रेस ने गुलामी की चिकिस्था बेवस्था को प्रमोट किया और भारत की चिकिस्था बेवस्था को बरबात करने के लिए 1954 में ड्रग एक्ट बना दिया अभी आपने सुनवा होगा सुप्रीम कोट में लगा था जो पतंजली वाला मामला चल रहा है उसकी जो जड़ है 1954 का ड्रग ए कांग्रेस ने गुलामी की लाइंग्वेज को प्रमोट किया कांग्रेस ने कभी भारती भाषाँ को प्रमोट नहीं किया वोक्त पैट बनाया नहरू जी सबसे पहले 1954 में बनाया काँग्रेस ने उसके बाद इंदिराजी उसको मजबूत किया उसके बाद नहरू जी सिम्राओं ने मजबूत किया फिर मनमहुन यह work pact को दुबारा फर से खतरनाक बनाया 1995 में कांगरेस ने अलिगर मुस्लिम इन्वस्टी को माइनाटी इन्वस्टी का दरजा दिया कांगरेस ने जामिया को माइनाटी इन्वस्टी का दरजा दिया कांगरेस ने Minority Affair Ministry पहली बार भारत में 2006 में बनी थी, वो भी बनाया था Congress ने, Minority Commission पहली बार 1992 मना था, आक्ट कानून बना के, वो भी पहली बार Congress ने बनाया था, विदेसी funding मिलती रहे, मावादियों को, नकसलियों को, जहादियों को, मिसंरियों को, कठरपंथियों को, सब को विदेसी funding क कराने के लिए, FCRA कानून बनाया था Congress ने, हिंदू जैन बाउध सिक को आपस में बाटा Congress ने, ब्रामर चत्री वैश दलित के बीच में खाई पैदा किया Congress ने, जाती का जहर घोला Congress ने, भाशा का जहर घोला Congress ने, छेतर का जहर घोला Congress ने, नार साउत उत्तर दक्षिड के अधार पे देश को पूरा बिभाजन किया Congress ने, मुगलों से जादा लूटा Congress ने, अंग्रेजों से जादा लूटा Congress ने, आपको पता होगा, सतर जार क्रोड का का मनवल्ट घोटाला, एक लागच्छाटर जार क्रोड का कोईला घोटाला, पूल मिला के देखे तो Congress के 55 साल के राज में लगभग 55 लाख करोड रुपए लूटा गया है और ये पैसा हमारा आपका टैक्स का पैसा है 55 साल में 55 लाख करोड रुपए कांगरेस के समय में खोटाले हुए है अगर आप सारे खोटाले मिला दीजे आप गूगल करिएगा आपको a to z सारे खोटाले मिल जाएंगे प्रियंबल में लिखा हुआ है भारत एक संप्रफ रास्ट है संप्रफ रास्ट तब होता है जब गुलामी का नाम हो ना गुलामी का निसान हो लेकिन उसके लिए कुछ भी किया नहीं कांगरेस ने संभिधान कहता है वन नेशन वन पिनल कोड़ होना चाहिए Congress ने कुछ भी नहीं किया समयस्थान कहता है लिशिलिश कोड़ ना चाहिए Congress已 नहीं। उसके लिए Congress ने कुछ भी नहीं किया, कोई Duty Code नहीं बनाया, भारत का संसकार, भारत की संस्कृति आगे बढ़े, Article 29 भी यही कहती है, एक संसकार Code होना चाहिए, एक Cultural Code होना चाहिए था, Congress न उसके लिए कुछ भी नहीं किया, One National Judicial Code होना चाहिए, लोगं को Justice Within Year मिले, एक साल के नियाय मिले, Congress ने कभी इस पर चिंतन चर्चा ही नहीं किया, कभी चिंतन भी नहीं किया, जबकि Constitution के कई सारे provisions हैसे हैं, जहां बार-बार कहा गया, लोगं को Justice मिलना चाहिए, जल्दी मिलना चाहिए, तो जल्दी Justice का मतलब कम समें एक साल के अंदर मिल जाना चाहिए, लेकि सारा तर उसमें से Congress के कारिकाल में बनाये गए, मजार दरगाव मजरिचर सरकार के control में नहीं है, लेकिन मठ मंदिर सरकार के control में 18 राज्यों में 35 कानून चल रहे हैं, एक लाख करोड से जादा मठ मंदिरों का चढ़ावा सरकाल लेती है, ये काम किया Congress में, कायदे से एक One Nation One Indowment Code होना चाहिए था, यानि एक भारती धर्मस्थल संहिता होनी चाहिए थी, Congress ने उसके लिए कभी कोई नहीं काम नहीं किया, हमारे पात 2% जमीन है, 4% पानी है, जनसंख्या 20% हो चुकी है, जनसंख्या जिससे आप से बढ़ी है, उसके इसाप से भारत में एक population control ला होना चाहिए था, Congress तो उसके लिए कुछ भी नहीं किया, One Nation, One Administration Code लागू होना चाहिए, Constitution कहता है, उसके लिए कुछ भी नहीं किया, वास्तों अगर आप पूरा ध्यान से देखें, तो 55 साल के राज में Congress ने Divide and Rule किया है, बाटा है, लूटा है, लूटवाया है, और नतीजा क्य हुआ, आज हम यहां पहुँच चुके है, ना Congress की गलत नीतियों का परिणाम यह रहा, कि भारत के 9 राज्यों में हिंदू जैन बाध दसिक खतम हो चुके है, भारत के 800 जिलों में से 200 जिलों में हिंदू जैन बाध दसिक खतम हो चुके है, भारत के 6000 तहसीलों में से 1500 तहसी है कांगरेस पुरानी पार्टी इसलिए उट करना है तो आप उट करिए फिर तो बरबादी से कोई रोक नहीं सकता मैंने तो आपको सचाई बताई है आज अगर भारत में घुस खोरी कमीशन खोरी जमा खोरी मिलावट खोरी काला बाजारी है तो इसका मूल कारण है कांगरेस के द्वारा बनाएगे घटिया कानून अगर भारत में धर्मांतरन हो रहा है घुस पैट हो रही है तो इसका मूल कारण है कांगरेस के द्वारा बनाएगे घटिया कानून अगर भारत में जिहाद है, मजभी उनमाद है, पत्थर बाजी है, तो इसका मूल कारण है कांगरेस की द्वारा बनाएगे घटिया कानून, अगर भारत में आराजकता है, भारत में जिस तरीके से डिमोग्राफिक इंबैलेंस हो रहा है, इसका मूल कारण है कांगरेस की तु वो या तो चर्च के पास है या वकबोर्ड के पास है होना चाहिए किसके पास? मंदिरों के पास लेकिन मंदिरों की जमीन को कंगरेस ने कब्जा कर लिया ऊपर से जो अठारह सो चौरानमे मंगरेजों ने लैंड एक्विशन एक्ट बना कि चर्च के पास और वकबोर्ड के पास इसका मूल कारण है कांग्रेस के घटिया कानून मैं आपसे निवेदन करता हूँ भारत को बचाना चाहते हैं भारत की संस्कृति को बचाना चाहते हैं भारत की परंपरा को बचाना चाहते हैं तो जाती भासा छेत से उपर उठीए अप जिवनी जी हूँ चैसाइव गुज्राद साहब हो जिए मनम Надо repeating भूसेंग ऑप पाकिस्तान में लोग Special कर लिए अफगानिस्तान की सच्वेशन आप जानते ह। गॅड़नेरे की सच्वेशन आप equival Kyra तहसील है, 300 के 300 तहसीलों के डेमोग्राफी बेदल चुकी है, इसलिए मेरा आप से निविदन है डल गुलामी छोड़िए, कठोर कानून की मांग करिए इस समय जरूरत है कठोर कानून की जरूरत है One Nation One Penal Code की One Nation One Civil Code की One Nation One Police Code की One Nation One Citizenship Code की One Nation One Business Code की One Nation One Tax Code की जरूरत है धर्मांतरन खुस्पैट जनसंख्या विसफोर्ट के खिलाब का ठोर कानून की मेरी बात ठीक लग रही हो, इस वीडियो को अधिक सदिक शेयर करिएगा, अगर आप नहीं शेयर करते हैं, तो सौहरीक सी बात है, लोग जाग रुकता नहीं आएगी, तो लोग सही मन से चीजों को समझेंगे नहीं, और पार्टियों के गुलामी करते रहेंगे, नेताओं के गुलामी करते रहेंगे, और पच्चिस साल के बाद, 2047 में वही होगा, जो 1947 में हुआ था.